जम्मू कश्मीर विदान सबा चुनावों का आज दूसरा चरन है और इस समय हम मुझूद हैं पुंच जिले की मेंडर सब्डिविजन मेंडर सब्डिविजन जो की बारत पाकिस्तान नियंतरन रेखा के साथ सटा हुआ इलाका है और मैं अभी आपको एक ऐसी तस्वेर दिखाऊंगा सबसे पहले आप देखीगा कि ये एक सर्विलांस रूम है यानि 142 जो पोलिंग स्टेशन है मेंडर के अंदर बिलकुल बॉर्डर के साथ सटे हुए ये बिलकुल LOC के पास में इसको स्थापित किया गया है और आप ये तस्वेरों में देख सकते हैं ये बिलकुल बॉर्डर के एरिया में जो है वो लोग किस तरीके से सुबा निकल रहे हैं इस पूरे जितने भी पोलिंग स्टेशन है उनको सरवी लांस में रखा गया है ताकि बॉर्डर पर किस तरीके से यहां पर पोलिंग हो रही है उसे मोनीटर किया जा सका है और साथ में आप देख सकते हैं कि एक यहां पर यह जो शक्स हैं प्रॉपर यहां पर अपडेट कर रहे हैं और तमाम उन पोलिंग स्टेशनों पर नजर रखे हुए हैं कि इस समय बिलकुल शान्ती पूर्वक जो है वो मतदान स्टार्ट हो गया है बारत पाकिस्तान नियंतर रेखा के साथ सटा हुए इलाका है बॉर्डर का इलाका होने की वज़ा से जो है खास तोर पर विशेश यहां सुरक्षा को देखा गया है वहीं ये भी देखा जा रहा है कि किस तरीके से वहां कोई किसी किसम की कोई दिक्कत तो नहीं है हाला कि तमाम अधिकारी जितने भी स्कूर्टी फोर्सिस डिप्लाइड है वो यहां पर अभी आप देख सकते हैं कि इनकोई कॉल आया है यह तमाम वहां से अपडेट इनको दिया जा रहा है कि किस तरीके से जो है यह मोनीटर करें ताकि जो है अगर कोई इने इस तरीके की कोई अपरिये गटना या किसी तरीके की भी सूचना मिलती है तो तुरंत यह आधिकारी को संपर करके वहां पर तुरंत एक्षिन जो है वो किया जा सके यह यहां पर बिल्कुल एलोजी के पास बॉर्डर पर इस सर्विलेंस रूम को जो है वो स्थापित किया गया है मैं एक बार इनसे बात पर करना चाहूंगा सर आपका नाम तारिक मुन्शी तारिक जी यह आप क्या सैटप लगा के बैठे हैं यहां पर पूरा सीजी टीवी सर्विलेंस कर रहे हैं यहां पर चेक कर रहे हैं हर स्टेशन को हम यहां से अक्सेस कर पा रहे हैं पूरा तो यह कितने ताम जितने भी पॉलिंग स्टेशन है चाहे हैं तो आप देख सकते हैं कि इन्होंने बताया कि यह जो पॉलिंग है बिल्कुल स्मूथली चल रही है प्रॉपर सर्विलांस जो है वो किया जा रहा है क्योंकि यह इलाका बिल्कुल बॉर्डर के साथ सटा हुआ ह तो ऐसा माना जा रहा है कि आज की जो पॉलिंग है जो मतदान है वो शांती पूर्वक यहां पर जो है वो करवाया जा सके